तो फाइनली दोस्तों इंतजार हुआ खत्म और सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम आ चुका है। और सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम में सबको इंतजार है सरप्राइजेस का, रिटर्न्स का। सबको ये जानना है कि कौन WWE superstar Survivor Series war game में रिटर्न आ सकता है। फैंस को इंतजार है सिर्फ दो नाम का। पहला नाम तो है the beast incarnate Brock Lesnar का। ब्रॉक लेसनर WWE से काफी टाइम से गायब है और फैंस चाहते हैं कि the beast incarnate Brock Lesnar अब सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम में रिटर्न आ जाए। तो क्या ब्रॉक लेसनर रिटर्न आ सकते हैं और अगर वो रिटर्न आएंगे तो वो क्या करेंगे, ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और जो दूसरा नाम है वो दूसरा नाम है डीन एम्ब्रोस का। अब WWE फैंस डीन एम्ब्रोस के रिटर्न के लिए बेसब्र होते जा रहे हैं। वो चाहते हैं कि डीन एम्ब्रोस रिटर्न आ जाए। तो क्या Dean Ambrose Survivor Series war game में रिटर्न आएंगे, ये जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। लेकिन इससे पहले मैं इस वीडियो को शुरू करूं, मैं आपको एक बात बता देता हूं कि सर्वाइवर सीरीज कब देगा। सर्वाइवर सीरीज एक दिसंबर 2024 को देगा। इसका किक ऑफ शो चार बजे शुरू होगा और इसका मेन शो सुबह के पांच बजे। और इससे हम लोग सोनी लिव ऐप पे या सोनी टेन वन और सोनी टेन थ्री पे देख सकते हैं। लेकिन अगर आप लोगों के पास इन सब में से कुछ भी नहीं है तो टेंशन लेने की थोड़ी भी बात नहीं है। मैं हूं ना, मैं अपने चैनल पे सर्वाइवर सीरीज का लाइव अपडेट दूंगा। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। तो आइए दोस्तों अब करते हैं इस वीडियो को शुरू और बात करते हैं सर्वाइवर सीरीज 2024 के रिटर्न्स के बारे में। एक रिटर्न तो लगभग कंफर्म है और वो रिटर्न का नाम है the rock. आप लोग ये तो मानेंगे ही कि Roman Reigns और रॉक की दुश्मनी बस शुरू होने वाली है। सोलो सिकवा का चैप्टर खत्म होने के बाद Roman Reigns और रॉक का चैप्टर चालू हो जाएगा और इस चैप्टर में सबसे ज्यादा तड़का लगाएंगे पॉल हेमन। ये रूमर्स आ रही है कि पॉल हेमन Roman Reigns को धोखा दे सकते हैं, पॉल हेमन एक्नॉलेज कर सकते हैं the rock को। सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम में the rock के रिटर्न आने के बहुत ज्यादा चांसेस है क्योंकि the rock return आके Roman Reigns को चैलेंज कर सकते हैं। आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइएगा कि Roman Reigns और रॉक का ड्रीम मैच देखने के लिए आप लोग कितने ज्यादा एक्साइटेड है और आप लोग क्या चाहते हैं कि पॉल हेमन किसका साथ दे, Roman Reigns का या रॉक का, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब बात करते हैं दूसरे बिगेस्ट रिटर्न के बारे में जो कि सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम में हो सकता है और वो रिटर्न है the beast incarnate Brock Lesnar का। रेसलमेनिया 40 से पहले ब्रॉक लेसनर चले गए, वरना रेसलमेनिया 40 में ब्रॉक लेसनर का बहुत बड़ा मैच था गुंथर के साथ। ये ड्रीम मैच था। WWE फैंस चाहते थे कि गुंथर वर्सेस ब्रॉक लेसनर का मैच हो, लेकिन ये मैच हो नहीं पाया। WWE से ब्रॉक लेसनर चले गए, WWE ने अपने रोस्टर से भी ब्रॉक लेसनर को हटा दिया। लेकिन फाइनली अब WWE ने अपने रोस्टर में दोबारा ब्रॉक लेसनर को ऐड कर लिया है और the beast incarnate Brock Lesnar भी अब WWE में यानी कि WWE के बैक स्टेज में स्पॉटेड होते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस बात की भी गारंटी कि सर्वाइवर सीरीज में ब्रॉक लेसनर भी रिटर्न आ सकते हैं। अब ब्रॉक लेसनर रिटर्न आके करेंगे क्या, तो मैं आपको बताता हूँ। The beast incarnate Brock Lesnar अगर रिटर्न आते हैं तो सबसे ज्यादा चांस यही है कि वो गुंथर को चैलेंज करेंगे। गुंथर और डायमंड पीस का भी मैच हो रहा है और इस मैच में गुंथर अपने टाइटल को बचाने में कामयाब रहेंगे। लेकिन उसके बाद गुंथर को चैलेंज करने के लिए वहां पर the beast incarnate Brock Lesnar आ सकते हैं और शायद हमें सर्वाइवर सीरीज के बाद वाला पेपर व्यू रॉयल रंबल में ब्रॉक लेसनर वर्सेस गुंथर का ड्रीम मैच देखने को मिले। आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइएगा कि अगर ब्रॉक लेसनर और गुंथर का मैच होता है तो आप लोग किसको सपोर्ट करेंगे, the beast incarnate Brock Lesnar या फिर the ring general world heavyweight champion Gunther को, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब आइए बात करते हैं ऐसे रिटर्न के बारे में जिसे देख के WWE फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड होने वाले हैं और उस रिटर्न का नाम है डीन एम्ब्रोस का। WWE बार बार हमें ये टीज कर रही है कि शील्ड बनने वाली है, शील्ड बनने वाली है, लेकिन WWE शील्ड को बना नहीं रही है। सबको ये लग रहा था कि सेथ रॉलिंस Roman Reigns को ज्वाइन करेंगे, ब्रॉन्सन रीड ने सेथ रॉलिंस के ऊपर हमला कर दिया था, सोलो सिकोआ ने सेथ रॉलिंस को मैच हरवा दिया था, सेथ रॉलिंस को बचाने के लिए ओजी ब्लड लाइन आ गए थे और सबको को ऐसा लग रहा था कि अब सेथ रॉलिंस तो roman reigns को ज्वाइन करेंगे ही, लेकिन सेथ रॉलिंस ने roman reigns को ज्वाइन नहीं किया। फैंस को तब सरप्राइज मिला जब सेथ रॉलिंस ने roman reigns को ज्वाइन नहीं किया, लेकिन वहां पर सीएम पंक आ गए, सीएम पंक ने roman reigns को ज्वाइन कर लिया जो कि सेथ रॉलिंस के एक बहुत बड़े दुश्मन है। तो फैंस ये सोच रही है कि the shield reunite कैसे होगी, कब होगी, क्यों होगी। तो मैं आपको बताता हूं, सर्वाइवर सीरीज में यह भी हो सकता है कि सेथ रॉलिंस अपने बैकअप के लिए वहां पर डीन एम्ब्रोस को रिटर्न लाए और डीन एम्ब्रोस और सेथ रॉलिंस एक साथ रिटर्न आके roman reigns को कन्फ्रंट करे और शायद इन तीनों के बीच में बहस हो, कुछ भी हो, लेकिन फिर बाद में the shield reunite होते हुए देख सकती है। अरे एक बार डीन एम्ब्रोस डब्ल्यू में रिटर्न तो आए, आज नहीं तो कल the shield reunite तो हो ही जाएगी। तो सर्वाइवर सीरीज का बिगेस्ट रिटर्न डीन एम्ब्रोस का हो सकता है। तो आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइएगा कि डीन एम्ब्रोस के रिटर्न के लिए आप लोग कितने ज्यादा एक्साइटेड है। तब तक के लिए thank you and good bye.